ओम नमाश शिवाय आसार मास क्रिशन प्रक्ष सुक्रवार प्रतिपदा तिथी 12 बज़कर 50 मिनट तक लगी रहेगी तद पस्चात दितिया तिथी प्रारम हो जाएगी चंद्रमा आज भी पूर्वा साढ़ा नक्षत्र में दोपहर 3 बज़कर 15 मिनट तक चलते रहेंगे तद पस्चात उत्तरा साढ़ा नक्षत्र में प्रवेश कर जाएंगे जिसके नक्षत्र स्वामी सूर्य देव है आज के जन्मे जातक सुंदर, लंबे शरीर वाले, सुखी, सात्री गुणों वाले और धनी होते हैं ऐसे जातक दयालू प्रवृत्ती वाले, एस्वरे साली और स्वाभिमानी होते हैं ये आकर्शक ब्रव्यक्तित वाले, घर और समाज में मुख्य भूमिका निवाने वाले, अध्यन सील, कानून का आदर करने वाले और सरकारी छेत्रों से लाव पाने वाले भी होते हैं यदि सहयोगी लगन रहा, शनीब, रिहस्पति और सूरी के इस्थिती अनकूल रही तो पून सफलोंगे चंद्रमा रात दस बजकर दस मिनट तक धनू रासी में ही चलते रहेंगे तत पस्चात मकर रासी में प्रवेश कर जाएंगे, जिसके राशी स्वामी सनी देव है में श्रासी के जातक आज ये दिन कारे छेतर में सफल रहेंगे और संबंधित कारियों में व्यस्थता बनी रहेगी क्रिया सीलता और आत्मविश्वास में व्रिध्धी होगी केतु, मंगल और चंद्रमा तीनों आपके दसमे घर में विराजमान है आत्मविश्वास और सकारात्म कुर्जा अस्तर आपके हर काम को सफल बनाएंगे पत्नी की प्रेरणा और सलाह से आपके भागे में व्रिध्धी होगी और लाव मिलेगा मगर थोड़ी मानसिक उल्जन बनी रह सकती है अध्यान अध्यापन के लिए समय अनकूल होगा कारेच्षेतर में पूजी निवेश का योग चल रहा है साजेदारी के कामों में लाव मिलेगा सामाजिक प्रतिष्ठा में व्रिध्धी होगी और पीता के स्वास के प्रतिचिंता बनी रहेगी ब्रिश राज के जातकों के लिए आज का दिन कारेच्षेतर की ब्यस्तता और अपने बुद्धी कोशल के इस्तेमाल से सफलता में व्यतीत होगा रचनात्मक शक्रीदा से लाव मिलेगा ब्यावसाईक अनकूलता बनी रहेगी नए ब्यावसाईकी वजनाओं के लिए समय अनकूल है आर्थिक लाव मन मुताविक मिलता रहेगा मगर पुछ कामों में अनावस्यक चिंता, ब्यगरता और नकारात्मक विचार संभावित है हाला कि पारिवारिक मामलों में सुछ समाचार मिल सकता है सिक्षा प्रत्योगता में सफलता मिलेगी धार्मिक भावना बल्वती होगी और देव दर्शन के योग बनते हैं साथ ही पतनी के स्वास पर भी ध्यान देना चाहिए मितुन राश्री वाले जात्कों के लिए सामाजी प्रतिष्ठा, ब्यावसाइक सफलता और अभिकारियों की प्रेरणा से कारे सिध्धी का दोर चल रहा है नई योजनाओं को कार रूप में बदलने का समय उनकूल है आपकी योजनाओं लाहदायक परिस्थितियों में बनी रहेंगी नई योजनाओं की साजेदारी सफल रहेंगी संबंधित कारियों में यात्रा या प्रवास के इस्थिति संभावित है पतनी की प्रेरणा लाहदायक सिध्ध होगी शिक्षा प्रतियोगिता में सफलता मिलेगी, संतान संबंधी सुभ समाचार मिल सकता है स्वास संबंधी सावधानिया रखनी चाहिए और वाहन सावधानी से चलाएं करक राश्ची के जातकों को अपने कारेच छेतर में प्रबल आत्म विश्वास और मेहनत करने की प्रवरित्ती बनी रहेगी और नित्रित करने का मौका मिलेगा सरकारी काम का अज पूरे होंगे और अधिकारियों का सहयोग मिलता रहेगा नौकरी करने वाले करमचारियों को कुछ अतिरिक्त जिम्मेदारी, उन्नती और लाव के मौके मिलेंगे मगर कुछ मामलों में पूरानी दिक्कतों की पुनरा बृत्ती संभावित है और समस्याओं का समाधान करने में आप सफल गहेंगे पारिवारिक तनाव की इस्थिती शाम तक अनुकूल हो सकती है विद्याथियों के लिए आज का दिन असमंजस भरा रहेगा हाथिक अनुकूलता बनी रहेगी मगर पारिवारिक सदस्यों के स्वास्त पर भ्यान रखना चाहिए सिंग राशी के जात्कों के लिए शारविक स्वास्त और मानसिक सोच दोनों प्रभावित रहेगी कामों में अडचन, लुकावट और मानसिक अंतरदंद का संकेत मिलता है इसलिगे आज संयमित जीवन व्यतित करना चाहिए पेट संबन्धी समस्याएं संभावित है कूल रहेगा, अध्यान भ्यापन में मन मुताविक उत्साह बना रहेगा और प्रतियोगी भावना विक्सित रहेगी कन्याराश के जात्मों का आत्म विश्वास, उर्जा, अस्तर और ब्यावसाइक द्रिश्टीकोंड, कारेच छेत्र और आर्थिक लाप के प्रति केंदित रहेगा आपके सहयोगी ग्रह केंद्र और त्रिकोर्ड में बैठे हुए है जिससे कार्व योजनाओं के उचित प्रबंधन की देखरेख और विस्तार में सफलता मिलेगी हलाकि मा के स्वास्त की चिंता और पारिवारिक दबाव महसूस करेंगे आपकी ब्यावसाइक योजनाएं फलिभूत होंगी और नए निवेश का प्रस्ताव मिल सकता है योग और सामाजी प्रेरणा मिलती रहेगी भूमी मकान या वाहन संबंधी मामलों का योग चल रहा है और नई कार्योजनाओं के प्रस्ताव लाखदायक रहेंगे रचनात्मक प्रयास सार्थक होंगे रुकी होई योजनाओं की शुरुवात हो सकती है मगर कुछ कामों में रुकावट या अर्चन की संभावना नकारात्मक विचारों का पैदा होना और मा के स्वास्त के प्रतिचिंता बनी रहेगी विद्याथियों के लिए समय अनकूल रहेगा संतान समंधि सुख समाचार मिल सकता है वैवाहिक प्रयास सार्थक होंगे आर्थिक पक्ष सामान रहेगा और सामाजिक समारों में सामिल होने का मौका मिलेगा ब्रिशेक राषिक के जातकों की दिढ़ इच्छा सकती और आत्म विश्वास कारे छेत के प्रति के अंदित रहेगा और विभागीय कारियों में नेत्रित करने का मौका मिलेगा आपके उत्सा आर्थिक लाव को गति देंगे धन संबंधी लेन देन में सावधानी रखनी होगी साजेदारी आज के लिए उचित नहीं होगी मंगल और केतु के साथ चंद्रमा के होने से मन का अंतरदंद परेशान करेगा और नीजी कामों में नकारात्मक विचारों का उतार चड़ाव संबंभावित है वाहन सावधानी से चलाएं सिक्षा प्रत्योगिता में सफलता मिलेगी साथ ही स्वास पर आवसक सावधानी बनाए रखे जटिलताएं संब्भावित है धनु राश के जात्कों की सकारात्मक कुर्जा हर काम को सफल बनाने के लिए सक्षम होगी मेहनत करने की प्रबृति और दिढ़ विश्वास बना रहेगा अपनी आंतरी कुर्जा को बनाए रखे मगरवाणी की तीवरता और प्रखरता में लचीलापन लाना उचित होगा आथिक लाव के नए औसर मिल सकते हैं साजेदारी के प्रस्ताव लावधायक रहेंगे और सरकारी कामकाज में सहीयोग मिलता रहेगा आथिक लाव की स्तिती सामाने रहेगी सिक्षा प्रद्जोगिता में सफलता मिलेगी और परयास सार्थक होंगी मगर राशि के जातकों के लिए आध्यात्मी पुर्जा में बिद्दियोगी और कारेत छेत्र में प्रतीध तो करने का मौका मिलेगा मंगल केतु और चंद्रमा आज आपकी राशी पर ही चल रहे हैं पुर्जा अस्तर द्रडविस्वास और काम करने की छमता में अभूत पुरू विकास होगा अच्छे और सुख काम का संयोग बना हुगा है वेवारी पप्ष सक्री रहेगा रचनात्मक प्रयास सार्थक होंगे अध्यान अध्यापन के लिए समय अनुकूल रहेगा वेवाहिक प्रयास सार्थक होंगे आर्थिक अनुकूलता बनी रहेगी और पारिवारिक सुख सौहाद में बिद्धी होगी मगर स्वास संबंदी आवस्टक साउधानी बनाए रखे और वाहन चलाने में साउधानी अपेक्षित है कुम्भराज के जातक अपने बुद्धिक उसल का परिश्य देंगे और सकारात्मक द्रिड़ विश्वास बना रहेगा मगर स्वास संबंदी आवस्यक सावधानी रखनी होगी, मौसम संबंदी समस्याएं संभावित हैं, मानसिक तनाव और अनावस्यक खर्च हो सकता है मगर व्यावसाई की योजनाव के लिए समय अनकूल है, आर्थिक लाव की स्थिती बनी रहेगी, वाद वीवाद संबंदीत मामलों में शांती बनाए रखें, संतान संबंदी चिंता बनी रहेगी, अध्यान अध्यापन में मेहनत अधिक करनी पड़ेगी, और भार्मिक यात में राशी वाले जातकों के कारेच शेत्र में सुकून मिलेगा, चंद्रमा के सूरी के नक्षत्र में होने से आर्थिक लाव में वृद्धी होगी, मगर मन गुप्त शत्रुओं से ससंकित रहेगा, हाला कि अपने उपर आलत से और नकारात्मक विचारों को हावी ना होने योजनाओं के विकास की दर और आर्थिक लाव में उतार चढ़ाव की पूर्ती करने की कोशिश करें, जोखिम फरा आर्थिक निर्णे उचित नहीं होगा, मगर आर्थिक सहयोग मिलता रहेगा, विध्यार्थियों के लिए समय नकूल रहेगा, संतान सम्मंधी चिंता बन नहीं रहेगी और ग्रिहों प्योगी वस्तू में व्रिध्धी होगी, आज के लिए बस इतना ही, कल फिल्मी लेंगे, ओम नमाश जिवाए